आप से मैं जुड़ा हूँ तो जीवन में कई बदलावाए हैं और मेरा प्रश्ण पूछने से पहले थोड़ा सा एक बैकराउंड दूँगा क्योंकि अभी के कुछ महिनों में काफी जादा बदलावाए हैं तो काफी चीज़े स्पष्ट हुई जीवन में और मुझे साफ दिखाई देने लग गया कि मैं जिस कॉर्परेट स्लेवरिक में अटका हुआ हूँ वो बहुत ही मुझे खाय जा रही है और मुझे दिखाई देने लग गया और डर बिलकुल चला गया और एक समय ऐसा है जब म है तो मैंने खा कि मैं इन लोगों को सपोर्ट नहीं कर सकता क्योंकि जिस उद्देश के लिए मैं काम कर रहा हूँ मैं सिर्फ अपना वक्त ही नहीं बट जीवन व्याय कर रहा हूँ और फिर मने निर्णय ले लिया कि मैं छोड़ दोंगा फिर उसके साथ ही साथ जिस्चन मैंने निर्णा लिया तो एक बात अचानक से मुझे दिखाई देनी शुरू हो गई कि मेरे साथ साथ बहुत सारे लोग हैं जो इस corporate slavery में अटके हुएं और अब असली धे क्या होना चाहिए ये मैं सोच रहा था तो मैंने का कि कुछ ऐसा काम करूँ कुछ ऐसा platform बनाओ जिससे ये corporate slavery में से बाहर आ सके और क्योंकि मैंने काफी बाते कि उनसे उन्होंने का कि अगर ये हो जाए तो मैं कर सकता हूँ और दूसरी तरफ मुझे ये दिख रहा था कि पर्यावरण में जो अंदा धुंदी नुकसान होई जा रहा तो वो उसके लिए कुछ काम करना पड़ेगा बहुत जोरों से और जब मैंने उसमें डेटा काफी देखा तब मुझे पता चला कि electricity जो अपने इंडिया में दूशन हो रहा है और इस साल जैसे गर्मी बहुत बड़ी सब जगा पर बाड़े आ रही है तो कुछ करना बहुत ज़रूरी है इस चीज के लिए तो मैंने ये सोचा कि अभी एक प्लैटफर्म बनाओं जिसमें सारे लोग जो की गुलामी से हटके असली धे पर काम पर लग कहीं ऐसे तो नहीं कि मैं इगो मेरा उस तरफ खीच रहा है और माया का भ्रहम के तले में फिर से किसी और चक्कर में अटक तो नहीं रहा हूं क्योंकि मुझे अंदर से लगता है कि कुछ करना बहुत ज़रूरी है अभी और अगर नहीं किया तो बहुत देर हो जाएगी क्या काम कर रहा है आप अभी एनर्जी मैनेजमेंट में काम कर रहा हूं कि रिन्योबल एनर्जी के उपर जाद हम रहा है जैसे सोलार विंड इसके उपर जादा रिसर्च करके उसको इंप्लिमेंट करना और उसको मॉनिटर करना क्योंकि आज की डेट में डेटा ही अवेले करूंगा और जो इंप्लिमेंटेशन हो रहे हैं उस तरफ से मेरा काम है और उसमें जो जो लोग जुड़ेंगे उनको एक तो जॉब तो मिले गाए लेकिन वह अपने दर्फ से काम कर पाए असली बात क्या ये है कि हमारी टेकनोलोजी अविकसित है या असली बात ये है कि हमारा मन अविकसित है और धेह भाव सघन ही है तब तुम कितनी भी विकसित टेकनोलोजी लगा लो बच जाओगे क्या बोलो तुम्हारी पुरानी मशीन की एफिशेंसी 25 प्रतिशत थी तुम्हारी नई मशीन की एफिशेंसी 50 प्रतिशत है तुमने जबरदस टेकनोलोजी लगा दी ठीक है तो जितनी उर्जा तुम पहले ही खाते थे अगर उतनी उर्जा अभी खाओ तो कुल उर्जा की खपत कितनी हो गई आधी क्योंकि जो मशीन है अब वो डबली एफिशेंट दूनी एफिशेंट है लेकिन अगर तुम कहो कि मुझे उतनी ही उर्जा खानी है जितनी अमेरिका का एक आदमी खाता है और तुम अपनी उर्जा की खपत पचास गुनी कर दो तो डबली एफिशियंट मशीन भी क्या कर पाएगी कुल मिला करके तुमने यही तो करा कि अपना जो उतसरजन है, एमिशन है वो कितना कर दिया पचीस गुना बात समझ रहे हो जब बात मन के जूट की है, लालच की है, धोखे की है तो टेक्नॉलोजिकल डेवलप्मेंट कैसे तुमको बचा ले जाएगा अच्छा एक बात बताना आज से 40 साल पहले हिंदुस्तान की सड़क पे कौन सी गाड़ियां चलती थी मैं कारों की बात कर रहा हूँ Ambassador और Fiat चलती थी मानलो पेट्रोल पर चलती थी, माइलेज क्या देती थी आठ, दस, Fiat दे देती थी, दस बारा का Ambassador दस का भी नहीं देती थी आठ, ठीक आज की जो गाड़ियां आई है वो उनसे दूना माइलेज देती है देती हैं की नहीं यानि की जितनी दूर जाने में जितना प्रदूशन Ambassador करती थी, आज की गाड़ि उतनी ही दूर जाने में उससे कम से कम आधा तो करती ही है प्रदूशन, ठीक Ambassador जितना प्रदूशन करती थी, आज की गाड़ी उससे आधा करती आधे से भी कम करती होगी तो प्रदूशन का इसतर 40 साल पहले के मुकाबले आज आधा हो जाना चाहिए आधा हुआ है क्या technological development इतना हो गया तुम्हारी जो नई गाड़ी आई है वो ambassador के मुकाबले आधा प्रदूशन करती है तो फिर तो 40 साल पहले कि अप एक्छा आज वातावरण में sulfur dioxide, carbon monoxide, carbon dioxide, hydrogen sulfide, particulate matter इन सब का इसतर कितना होना चाहिए आधा होना चाहिए आधा हो गया है क्या क्यों technological development तो हो ही रहा है भई टेक्नलोजिकल development तो हो रहा है ना उससे क्या production बच गया या production और 10 गुना हो गया है तुम ये भी तो देखो कि तब अगर एक गाड़ी थी 60 पर तो आज एक की जगा 40 है जिस technological development ने गाड़ी के engine की efficiency बढ़ाई है उसी technological development ने तुम्हारे हाथ में एक की जगा 40 गाड़ियां रख दी है तो कुल मिलाकर इस technological development का नतीजा क्या है कम production ये जादा production अगर technological development उनके हाथों में है जिनका मन अभी देहवाद भोगवाद लालसा और लालक से मुक्त नहीं है तो हर प्रकार का तक्नीकी विकास technological development आत्मगातक ही होगा लोग कह रहे हैं कि मास छोड़ो, दूद छोड़ो, विगनिस्म की तरफ जाओ अभी मैं खबर पढ़ रहा था कि विगन लोग सोया का उपहोग खूब करते हैं नतीजा ये हुआ है कि अब पेड काटे जा रहे हैं सोया की खेती के लिए दुनिया की आबादी मान लो पूरी भी विगन हो जाए और लगे सोया खाने तो भी क्या दुनिया बच जाएगी तब तुम सोया के लिए पेड काटोगे पेड काटोगे, खेत लगाओगे किस चीज के? सोया की खेत लग रहे है, सोया की फसल उसमें लगाई जा रही है तुम किसी भी तरह का तक्नीकी विकास कर लो जब तक तुम्हारा मन साफ नहीं हुआ है तब तक वो तक्नीकी विकास तुमको भारी पड़ेगा पलट के तुम पेवार करेगा भई, पिछले 300 साल का इतिहास देख लो तो टेक्नलोजिकल डेवलोप्मेंट तो होता ही जा रहा है न? कोईले का जो इंजन होता था स्टीम लोकोमोटिव उसकी क्या एफिशेंसी होती थी और आज का जो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव है उसकी क्या एफिशेंसी होती है कोई तुलना ही नहीं है लेकिन कुल प्रदूशन तब ज्यादा कर रही थी रेलवे या आज ज्यादा कर रही है बोलो आज ज्यादा कर रही है न? क्योंकि जिस भावना के चलते तुम कोईले से उठ करके बिजली के इंजन पर आए हो उसी भावना के चलते तुमने एक कोईले के इंजन की अपेक्छा पचास बिजली के इंजन खड़े कर दिये हैं उसी भावना के चलते तुमने हर दिशा में अपने भोग का प्रसार कर दिया और अपनी आबादी बढ़ा लिये तो ये बात कि मैं पहले corporate slavery में था अब नहीं हूँ इस बात में कोई दम नहीं corporate की slavery कभी कोई करता नहीं सब अपने लालच की slavery करते है श्रम पहले भी कर रहे थे श्रम अभी भी कर रहे हो तब क्या श्रम मुक्ति के लिए कर रहे थे आज भी क्या श्रम अध्यात्म के लिए कर रहे हो और मुक्ति के लिए कर रहे हो कहा जा रहे हैं तुम्हारे समय और संसाधन न तब जा रहे थे अध्यात्म और मुक्ति की और न आज जा रहे हैं तो ये जूट है कि कोई भी व्यक्ति corporate slavery में होता है कोई किसी और का गुलाम नहीं होता सब अपनी ही कामनाओ, लालच, वासनाओ और अज्यान के गुलाम होते हैं कोई किसी दूसरे के सर पर अपने बंधनों का ठीकरा न फोड़े कोई न कहे कि मैं तो corporate की गुलामी में पढ़ा हूँ अपनी ही गुलामी में तब थे और अपनी ही गुलामी में आज भी हो अगर तुम्हारा श्रम उसको नहीं समर्पित है जिसने अरजुन से कहा था अरजुन जो कुछ भी कर रहा है अपने लिए मत करना जो कुछ भी कर रहा है मुझे समर्पित कर आज भी तुम्हारे समय तुम्हारे संसाधनों की दिशा किधर को है बोलो मौखिक बादचीत से काम नहीं चलता तथे बताओ और आकड़े बताओ जो कर रहे हो उसका परिणाम किसको समर्पित कर रहे हो जो कर रहे हो उससे जो भी प्ल पाते हो जो भी फल पाते हो जा किसकी सेवा मेरा है जब मन बदलेगा तब दुनिया को हो रही ख्षति बदलेगी तकनीकी विकास नहीं बचा लेगा ये बहुत बड़ी भरानती है लोग कहते हैं प्लास्टिक काओ प्योग कम करो हर तरह के renewable resources की बात करते है तमाम तरह के वस्तुओं के पुनरचक्रण की बात होती है कुछ नहीं होने वाला इससे technology अधिक से अधिक इतना ही करती है कि machine की efficiency बढ़ा देती है एक नई machine ले आ देती है जो पहले की अपेक्षा कम संसाधनों में वही काम कर देगी technology इतना ही तो करेगी न पर technology तुम्हारा मन थोड़े ही बदल देगी जैसे ही तुमको दिखाई देता है कि कोई काम पहले 10 रुपए में होता था अब 5 रुपए में हो रहा है उसको करने वालों की संख्या 10 गुनी हो जाती है क्योंकि इसी को तुम प्रकत ही कहते हो कि ज्यादा लोगों के हाथ में पैसा पहुंचे ज्यादा लोगों के हाथ में संसाधन रहे जितना ज्यादा लोग उपभोग करेंगे कंजूम करेंगे उसी को हम कहते है कि development हो रहा है GDP नापा ही consumption से जाता है दो ही तरीके है production से नापलो या consumption से नापलो दोनों का आर्थ यह की है उपभोग असली समस्या यह नहीं है कि हम कोईला ज्यादा जला रहे है असली समस्या यह नहीं है कि हमारे पास जो मशीने हैं वो प्रदूशन ज्यादा करती है असली समस्या यह है कि हम में भोगना है हम में अहम है हम प्रेम का अर्थ भी भोग समझते है हमें भी भोगना है और जिनसे हम कहते हैं कि हमारा प्रेम का नाता है हमें उन्हें भोगवाना भी है तो हम जो भी श्रम करते हैं जो भी कर्म करते हैं उसका उद्देश ये होता है कि पैसा लाला के उनको समर्पित कर दे जिनको हम दावा करते हैं कि प्रेम है उनसे व्यक्ति बड़ा खुश होता है जब अपने परिवार को और ज्यादा भोग की सामगरी दे पाता है या खुद भोग कर पाता है एक ही बात है खुद भोगो या उनको और ज्यादा उपभोग के साधन उपलब्ध कराओ जिन से तुम्हारा भोग का रिष्टा है एक ही बात है मैं इस बात को बहुत जोर दे करके कहना चाहता हूँ क्योंकि बहुत लोग इस भ्रह्म में जी रहे हैं कि वो इस तरह के छोटे मोटे काम अगर कर लेंगे तो जब्मेदार नागरिक कहलाएंगे या अध्यात्मिक रूप से उन्नत कहलाएंगे इत्यादे इत्यादे कोई कहता है सहाब मैं प्लास्टिक का इस्तिमाल नहीं करता मैं तो अपना जूट का जोला ले कर जाता हूँ कोई कहता है मैं अपने घर में AC पहले 22 डिगरी पे चलाता था अब 26 डिगरी पे चलाता हूँ मैं जब्मेदार नागरिक हूँ कोई कहता है मैंने hybrid car लिये मैं जब्मेदार नागरिक हूँ कोई कहता है मैंने CNG किट लगवा ली मैं जब्मेदार नागरिक हूँ लोग ये सब काम करके अपने आपको नहतिक सांतों ना देते रहते हैं और भी तरीके हैं हमारे घर में तो और्गैनिक फूड इस्तेमाल होता है हम तो जी छोटी छोटी दूरियां पैदल चले जाते हैं या साइकल से चले जाते हैं और ये सब करके हमारे हंकार को बड़ी तुष्टी मिलती है कि देखो पूरी दुनिया तो पर्यावरण को आग लगा रही है हम बड़े जिम्मेदार लोग हैं हम साइकलिंग करते हैं, वॉकिंग करते हैं इससे कुछ नहीं होने वाला बलकि ये घातक है क्योंकि ये आपको जूटे भरोसे में रख रहा है जूटी सांतोरा में रख रहा है कि ये सब करके आपके करतवी की इतिशरी हो गई ये सब करके आपने अपने धर्म का पालन कर लिया नहीं बिलकुल नहीं तुम ये जो काम कर रहे हो ये सागर में बूंद समान भी नहीं है ये बलकि सागर से कुछ निकाल लेने कई समान है तुम्हारे इन कर्मों से न दुनिया का न पर्यावरण का कोई भला नहीं होने वाला जो असली बात है वहाँ चोट जब तक नहीं होगी तब तक कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम डीजल कार चलाओ कि हाइब्रिड कार चलाओ और असली बात है आदमी के भीतर जो अंधेरा बैठा हुआ है उसका हटना जब तक मनुष्य का चित आध्यात्मिक नहीं होगा तब तक टेक्नलोजिकल प्रोग्रेस किसी काम की नहीं कौन सी टेक्नलोजी है जो तुम्हारे भीतर से इरशिया हटा देगी बताओ मुझे है कोई टेक्नलोजी कौन सी टेक्नलोजी है कौन सी लेबोरेटरी में विक्सित हो रही है जो तुम्हारे भीतर से डर और वासना हटा देगी, बताओ पर लोगों को लगता है दुनिया की समस्याओं का इलाज है टेक्नोलजी, इससे बड़ा जूट नहीं हो सकता कई कंपनिया चल रहे हैं जो कहती हैं कि we exist to leverage the creative power of technology to create a better world मूर्ख तुमारी बुनियाद ही जूटी है तुमारा mission और vision ही बिल्कुल जूटा है दुनिया की असली समस्याओं फिर पूछ रहा हूँ क्या यह हमारी समस्या है यह हमारी समस्या यह है कि हमारा खोपड़ा खराब है बोलो slavery की वज़ा यह है कि हम corporations के सामने जुख जाते हैं slavery की वज़ा यह है कि हमारे भीतर कुटिलता भरी हुई है कुटिलता नहीं निकाली मन से तो एक नौकरी छोड़ के दूसरी कर लो चाहे दूसरी नौकरी छोड़ करके स्वरोजगार कर लो entrepreneurship कर लो तुमारी गुलामी कहां हट जाने वाली है किसको धोखा दे रहे हो तो उर्जा टेकनोलोजी को बढ़ाने में लगानी चाहिए या दिमार ठीक करने में इस पूरे विश्व को technological नहीं spiritual revolution की ज़रूरत है तुम गलत जगह उर्जा लगा रहे हो अपनी तुम technology companies में काम कर रहे हो और सोचरों दुनिया का भला कर लोगे तुम खुद को धोखा दे रहे हो कर दोचरों जगह रहे हो